लेकिन अगर उनकी जो है सांसदीय जो सीट है, अगर संसदीय सीट को भी छीना जाएगा, यानी कि जिस क्षेत्र से वो अब तक चुनाव लड़ते रहे हैं, लगातार वहाँ से उस राज्य का उस सीट का जो कह सकते हैं रिप्रेजेंटेशन करते रहे हैं, ऐसे में अगर उनको वो सीट नहीं मिलती है तो यहाँ से प्रॉब्लम मेरे ख्याल से जेडीयू के अंदर हो सकती है।
अब जब यहाँ पर उन्हें टिकट अगर नहीं मिलता तो वो भी कहीं ना कहीं बगावती सुर अख्तियार कर सकते हैं, जिस बात को लेकर वो साफ तौर पर पहले ही कह चुके हैं। तो कुल मिलाकर के nitish kumar अगर चुनावों पर फोकस करना भी चाहेंगे तो ऐसे में उनकी पार्टी के अंदर ऐसी स्थिति बनी हुई है कई नेताओं के चलते कि पार्टी में अगर यहाँ पर उन्हें पद या टिकट नहीं दिया गया तो पार्टी में टू, अ, दो फाड़ हो सकती है।
और जिस तरीके से यहाँ पर जीतन राम मांझी को कैबिनेट में शामिल किया, उसके बाद हर किसी को लगने लगा कि अगर जीतन राम मांझी के मंत्री यहाँ पर बनाए जा सकते हैं उनके विधायक, तो फिर आखिरकार बाकियों को क्यों नहीं? सीटों को लेकर भी इसी तरीके की चीजें कर रही है, तो कहीं ना कहीं nitish kumar ने खुद अपनी मुश्किलों को बढ़ाने का काम यहाँ पर किया। दिनेश,
देश भर में आम चुनाव की तारीखों का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। इस बीच आपको बता दें कि राजनेताओं के रंग बदलते हुए नजर आ रहे हैं। तमाम पार्टियों के बड़े-बड़े राजनेता एक दल से दूसरे दल तक अपना रुख करते नजर आ रहे हैं। जी हां, चुनाव से पहले जो स्थिति बनती हुई नजर आ रही है, इसमें तमाम ऐसी पार्टियां हैं और उनके तमाम ऐसे नेता हैं जो बड़ा नाम होने के बावजूद भी एक दल से दूसरे दल का रुख कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ पार्टियों के अंदर भी एक खलबली मची हुई है कि आखिरकार किस उम्मीदवार को चुनावी मैदान में जगह मिलेगी और कौन उम्मीदवार इस रेस से बाहर हो जाएगा। जी हां, बात करेंगे बिहार में, जहां पर एनडीए गठबंधन में शामिल तमाम दलों के बीच राजनीतिक रसाकसी देखने को मिल रही है। इस बीच आपको बता दें कि बिहार में 16 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ने वाली है, जबकि 16 सीटें जेडीयू के खाते में आई है। दूसरी तरफ देखने को मिल रहा है कि यहां पर तमाम सहयोगी दल जो है वो यहां पर seat sharing के मुद्दे को लेकर लगातार सस्पेंस की स्थिति में बने हुए हैं। अब देखना यह होगा कि जिस आधार पर यह स्थिति बनती हुई नजर आ रही है, क्या आने वाले वक्त में 2024 के लोकसभा चुनाव में बिहार की राजनीति को साधने के लिए भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू जो एक मंच पर आई है, क्या आगामी चुनाव से पहले ही तमाम राजनीतिक समीकरण को बैठा करके यहां पर चुनाव में बड़ी जीत दर्ज कर पाएंगी। फिलहाल यदि देखा जाए तो पशुपति पारस, इसके साथ साथ मुकेश सहनी, जीतन राम मांझी और खुद यदि जेडीयू के अंदर की बात की जाए तो lalan singh भी सीट बंटवारे को लेकर, चुनाव की टिकटों को लेकर लगातार बैठकें कर रहे हैं और nitish kumar से आज पटना आवास पर उनकी मीटिंग होती है। अब देखना यह होगा कि आखिरकार lalan singh को जेडीयू किस सीट से चुनावी मैदान में उतारने की तैयारी करेगी। इन तमाम सवालों को खंगालेंगे। न्यूज रूम में इस वक्त मेरी मौजूदगी है, तमाम सहयोगियों से सवाल लेने की कोशिश करेंगे। मेरे वरिष्ठ सहयोगी अमन जी मेरे साथ हैं। अमन जी, जिस तरीके से बिहार में जो सियासी उठापटक देखने को मिल रही है, पहले सरकार बनाने को लेकर और अब लोकसभा seat sharing को लेकर, तमाम जो दल हैं वो कह, ज्यादा सीटों की उम्मीद करते नजर आ रहे हैं। आज lalan singh nitish kumar से मुलाकात करते हैं, किस तरीके के संकेत देने की कोशिश की जा रही है यहाँ पर जेडीयू की तरफ से?
देखिए, जाहिर सी बात है, मुंगेर की जो सीट है उसको लेकर लगातार पहले से ही बात चल रही है कि क्या वहां से इस बार फिर जो है lalan singh नजर आएंगे, क्योंकि यहाँ से नीलम देवी का नाम लगातार सुर्खियों में बना हुआ है, क्योंकि वो आरजेडी में आ गई हैं, आरजेडी छोड़कर एनडीए में आ गई हैं। तो ऐसे में यही बात लगातार हो रही है कि अगर मुंगेर से नीलम देवी लड़ती हैं तो फिर lalan singh का जो आने वाला सियासी भविष्य है वो क्या होने वाला है, क्या उन्हें किसी सीट से लड़ने का मौका मिलेगा या फिर उनको जो है इस बार सीट पे नहीं चुनाव लड़वाया जाएगा। ऐसे कई तरह के कयास भी लगाए जा रहे हैं कि अगर वो कह सकते हैं चुनाव में नहीं उतरे तो बड़ी बगावत जेडीयू के अंदर नजर आ सकती है। तो क्या लोकसभा चुनाव से पहले बिहार के अंदर कोई बड़ा सियासी खेल होने वाला और इसमें क्या जेडीयू के अंदर जो है बड़ी टूट-फूट दिखाई पड़ने वाली है, क्योंकि यहाँ से बीजेपी कहीं ना कहीं अपने आप को मजबूत करने में लगी हुई है। जो आपने देखा कि जो मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ उसमें भी बीजेपी के ज़्यादा मंत्री बने हैं। तो ऐसे में आप ये मानकर चलिए कि कहीं ना कहीं बीजेपी दबाव बनाने का प्रयास कर रही है, क्योंकि lalan singh से दिल्ली में पीएम मोदी की मुलाकात होती है, उसके बाद ये कहा जाने लगता है कि हो सकता है कि कोई भी संभावना के लिए lalan singh को तैयार रहने के लिए कहा गया है। तब उस समय इतना गंभीरता से मामला नहीं लिया गया, लेकिन जब मुंगेर सीट पर नीलम देवी का नाम सामने आया तो जाहिर बात है इस बात को लेकर कयास होने लगे कि क्या अगर मुंगेर से lalan singh नहीं लड़ते हैं तो फिर उनका सियासी भविष्य क्या दांव पर लगने वाला है, क्या उनकी राजनीति हाशिए पर आने वाली है और क्या उनकी जगह उनकी पत्नी को टिकट दिया जा सकता है। इस तरह के कई सारे सवाल उठ के आने लगे। लेकिन क्या अब जिस तरह nitish kumar से उनकी मुलाकात हुई उसके बाद क्या ये आपस में एक कह सकते हैं कि तालमेल बैठाने का प्रयास किया जा रहा है, क्योंकि अगर नीलम देवी कह सकते हैं कि मुंगेर से चुनाव लड़ती हैं तो फिर lalan singh को क्या मना किया जाएगा, क्या राज्यसभा आने वाले दौर में उनको भेजा जाएगा या फिर विधानसभा चुनावों के लिए तैयार किया जाएगा। तो कई तरह के सवाल है, लेकिन हाँ ये ज़रूर कहा जा सकता है कि lalan singh के मुताबिक अगर उनको पद या कह सकते हैं कि चुनाव में नहीं उतारा गया तो वो नाराज़ हो सकते हैं। नाराज़ तो पहले भी हैं, जब उनको अध्यक्ष पद से हटाया गया उस समय भी काफ़ी तल्ख वो नजर आए, उनकी जो टिप्पणियाँ थीं, और ऐसे में ये भी कहा जाता रहा कि भाई जी।
अमन जी, यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अकेले मुलाकात करना यहाँ पर lalan singh का क्या nitish kumar के लिए क्या संकेत देता है? क्या आगामी वक्त अब ज्यादा वक्त तक जेडीयू के साथ नहीं रहना चाहते lalan singh?
देखिए बिल्कुल, और जिस तरह दिल्ली में उनकी मुलाकात होती है उसके बाद आपको ध्यान होगा कि nitish kumar भी मिलने के लिए पहुंचते हैं, तो कई लोग यही बात कहते हुए नजर आए कि क्या अब nitish kumar के अंदर और कह सकते हैं कि lalan singh के अंदर आपस की जो जो तालमेल था या जो अंडरस्टैंडिंग थी वो ख़त्म होती हुई दिखाई पड़ रही है, और क्या मुंगेर सीट को लेकर कोई ना कोई कह सकते हैं कि आपस में तालमेल बैठाने का प्रयास किया गया होगा। अब जबकि जब कह सकते हैं कि जब बिहार को लेकर जब seat sharing हुई है उसमें कौन-कौन से नाम निकलकर सामने आते हैं और क्या मुंगेर सीट पर lalan singh का नाम कटता हुआ दिखाई पड़ता है, अगर ऐसा होता है तो फिर आप ये मानकर चलिए कि जेडीयू के अंदर एक बड़ी बगावत हो सकती है, क्योंकि lalan singh इस बार चुप नहीं बैठे हैं, क्योंकि आपने देखा कि जब उनको अध्यक्ष पद से हटाया गया तो जाहिर बात है कि उनको उन्होंने कुछ नहीं बोला, चुप रहे, खामोश रहे। लेकिन अगर उनकी जो है सांसदीय जो सीट है, अगर संसदीय सीट को भी छीना जाएगा, यानी कि जिस क्षेत्र से वो अब तक चुनाव लड़ते रहे हैं लगातार वहाँ से उस राज्य का उस सीट का जो कह सकते हैं रिप्रेजेंटेशन करते रहे हैं, ऐसे में अगर उनको वो सीट नहीं मिलती है तो यहाँ से प्रॉब्लम मेरे ख्याल से जेडीयू के अंदर हो सकती है।
बिल्कुल, यहाँ पर जेडीयू को आने वाले चुनाव से पहले मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है और lalan singh बड़े कद्दावर नेता के तौर पर जाने जाते हैं।
जिस तरीके से उनका राजनीतिक सफर रहा है अभी तक बिहार की राजनीति में उन्होंने एक विशेष स्थान रखा है। अक्षय से अगला सवाल लेंगे। अक्षय, जिस तरीके से यहाँ पर जेडीयू के, के अंदर जो है कहीं ना कहीं कलह का माहौल देखने को मिल रहा है, seat sharing को लेकर अभी तक nitish kumar ये फाइनल नहीं कर पाए कि कौन उम्मीदवार मैदान में उतरने वाला है। क्या आगामी वक्त में यहाँ पर जेडीयू के लिए किसी प्रकार की आंच की स्थिति देख रहे हैं या फिर यहाँ पर जो बीजेपी के साथ मिलकर चुनाव लड़ने का उनका जो सपना है और जीत दर्ज करने का सपना है, इस पर उनको कामयाबी मिलती नजर आएगी?
देखिए, इस सपने में बाधा मुझे लगता है कि जेडीयू के कुछ अंदर के अपने खुद के नेता ना बन जाए। lalan singh का आपने जिक्र किया, 28 दिसंबर मुझे वो तारीख जहन में आती है जब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से दिल्ली में मीटिंग करते हुए nitish kumar ने उन्हें हटा दिया था और ये बात कही गई थी खुद nitish kumar और lalan singh के द्वारा कि अब आम चुनाव आ रहे हैं, lalan singh उन पर ज्यादा ध्यान देंगे, लिहाजा उन्हें पार्टी के इस जिम्मेदाराना बड़े पद से नियुक्त करते हुए आम चुनावों पर ध्यान भी बेहतर तरीके से केंद्रित कर सके, एक प्रकार से उन्हें यहाँ के लिए मुक्त थोड़ा किया जाता है। लेकिन lalan singh को देखिए, लोकसभा चुनावों में अगर मुंगेर लोकसभा सीट से टिकट नहीं दिया गया तो निश्चित तौर पर वो यहाँ जेडीयू के खिलाफ भी अपनी कदम बढ़ा सकते हैं। लेकिन केवल lalan singh की बात नहीं है, बात यहाँ पर मैं करना चाहूंगा गोपाल मंडल की भी, भागलपुर से विधायक हैं और गोपाल मंडल का देखिए जब कभी भी जिक्र आता है तो जहन में आते हैं उनके तमाम बयान, तमाम बयान, चाहे वो ये कहना हो उनका कि टिकट तो हमारी पॉकेट में है, कोई टिकट हमसे नहीं रोक सकता, या फिर ये कहना हो कि 5 करोड़ देगा तो ईडी आए सीबीआई आए, जहां जाएंगे जहां चाहेंगे वहां चले जाएंगे। अब देखिए गोपाल मंडल ने भी दोहरी इच्छा व्यक्त की थी, इच्छा व्यक्त की थी nitish kumar कैबिनेट में मंत्री पद मिलने की, इच्छा व्यक्त की थी भागलपुर से लोकसभा चुनाव लड़ने की, पार्टी से टिकट पाने की, यानी कि अब मंग-, आ, भागलपुर से लोकसभा टिकट या कहीं कि nitish cabinet में मंत्री तो यहाँ पर उन्हें नहीं बनाया गया क्योंकि कैबिनेट का एक्सपेंशन हो चुका है, लेकिन अब जब यहाँ पर उन्हें टिकट अगर नहीं मिलता तो वो भी कहीं ना कहीं बगावती सुर अख्तियार कर सकते हैं, जिस बात को लेकर वो साफ तौर पर पहले ही कह चुके हैं। तो कुल मिलाकर के nitish kumar अगर चुनावों पर फोकस करना भी चाहेंगे तो ऐसे में उनकी पार्टी के अंदर ऐसी स्थिति बनी हुई है कई नेताओं के चलते कि पार्टी में अगर यहाँ पर उन्हें पद या टिकट नहीं दिया गया तो पार्टी में टू, अ, दो फाड़ हो सकती है।
बिल्कुल, यहाँ से जेडीयू में आगामी वक्त में दो फाड़ हो सकती हैं। भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू साथ मिलकर के चुनाव लड़ रही हैं। 2024 का लोकसभा चुनाव है, बड़ा चुनाव है। इसमें nitish kumar भी भारतीय जनता पार्टी के लिए इसीलिए बिहार की सत्ता में दोबारा से आए हैं कि उन्हें दोबारा से लोकसभा चुनाव में बड़ी जीत हासिल हो सके और 2024 के लोकसभा चुनाव में बिहार में जो उन्होंने 2019 में भाजपा के साथ मिलकर के जो ट्रैक रिकॉर्ड अपनाया था उस पर कहीं ना कहीं कामयाबी मिलती नजर आए। प्रज्ञा से अगला सवाल रहेंगे। प्रज्ञा, जिस तरीके से जीतन राम मांझी हैं, उपेंद्र कुशवाहा हैं, पशुपति पारस है, तमाम नेता जो बयान देते नजर आ रहे हैं, seat sharing को लेकर कुछ भी साफ नहीं हो पाया है। क्या आगामी वक्त में बिहार की राजनीति में एनडीए गठबंधन में आपको क्राइसिस दिखाई दे रहा है?
अ, बिल्कुल, देखिए मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत जल्द ही होने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से नीतीश के खिलाफ तमाम नेता कहीं ना कहीं अपनी मांगों को रखते हुए नजर आ रहे हैं, बातों को रखते हुए नजर आ रहे हैं। इससे साफ तौर पर लग रहा है कि nitish kumar ने ही उन्हें मौका दिया है, क्योंकि अगर एक नेता की मांग को पूरी करेंगे तो जाहिर तौर पर बाकी तो अपने आप ही अपनी मांगों को रखने लगेंगे। और जिस तरीके से यहाँ पर जीतन राम मांझी को कैबिनेट में शामिल किया, उसके बाद हर किसी को लगने लगा कि अगर जीतन राम मांझी के मंत्री यहाँ पर बनाए जा सकते हैं, उनके विधायक, तो फिर आखिरकार बाकियों के क्यों नहीं? सीटों को लेकर भी इसी तरीके की चीजें कर रही है, तो कहीं ना कहीं nitish kumar ने खुद अपनी मुश्किलों को बढ़ाने का काम यहाँ पर किया। दिनेश।
बिल्कुल, यहाँ पर nitish kumar और भारतीय जनता पार्टी अब फूक फूक कर कदम रख रही हैं और 2019 के लोकसभा चुनाव के रिकॉर्ड को दोहराने के लिए यहाँ पर बिहार की राजनीति में अब आगामी रणनीतियां तैयार कर रही हैं। फिलहाल इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय, प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। न्यूज रूम से इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।